दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं शिक्षा मनोविज्ञान की। शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान क्या अर्थ है इसका, प्रकृति, क्षेत्र, परिभाषाएँ, तमाम चीज़ों की बात आज अपन करेंगे शिक्षा मनोविज्ञान के तहत। इससे पहले की क्लास में हमने मनोविज्ञान का अर्थ समझा, मनोविज्ञान की परिभाषाएँ, मनोविज्ञान की विशेषताएँ, प्रकृति, क्षेत्र पढ़ा। लेकिन इस मनोविज्ञान का शिक्षा से संबंध क्या है, शिक्षा के अंदर मनोविज्ञान आया कैसे, शिक्षा मनोविज्ञान का इतिहास क्या है, सर्वप्रथम किस मनोवैज्ञानिक ने मनोविज्ञान को शिक्षा के अंदर लाने का प्रयास किया, ये सारी चीज़ें आज अपन पढ़ेंगे। मनोविज्ञान को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये लेटिन भाषा के दो शब्दों से बना है, जिसका ये लेटिन भाषा के शब्द कौन थे, लाइक, साइकी एंड लोगोस। और इसका अर्थ मैंने आपको बताया था, साइकी और लोगोस। साइकी का अर्थ होता है सोल, सोल यानी कि आत्मा, और लोगोस का अर्थ होता है स्टडी यानी कि अध्ययन। तो इस तरह से स्टडी ऑफ सोल यानी कि आत्मा का अध्ययन जो है या आत्मा का विज्ञान जो है वो मनोविज्ञान है। इसको हम पढ़ चुके हैं। लेकिन ये शिक्षा क्या है? शिक्षा संस्कृत शब्द से बना है। हमारे लिए सौभाग्य की बात है, ये लेटिन भाषा के शब्द से बना है मनोविज्ञान, लेकिन शिक्षा संस्कृत के शिक्ष धातु से बना है और जिसका इंग्लिश अर्थ होता है एजुकेशन। लेकिन यहाँ फिर बात लेटिन भाषा की होगी। एजुकेशन शब्द लेटिन भाषा के दो शब्दों से बनकर बना है, जिसको ग्रीक भाषा कह दें या यूनानी भाषा कह दें। ये बना है ई और ड्यूको से। ई और ड्यूको, ई और ड्यूको जैसे साइकी और लोगोस से बना था मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी, इसी तरह यहाँ पर साइकी यूनानी भाषा का शब्द सोल और ये स्टडी। तो ई और ड्यूको का अर्थ क्या है? ई का अर्थ होता है भीतर से, यूनानी भाषा में ई और हिंदी में भीतर से, और ड्यूको का अर्थ होता है बाहर लाना। इसका मतलब मनुष्य में छिपे आंतरिक गुणों को अंदर से बाहर लाना शिक्षा कहलाता है। तो ये शिक्षा है। और इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि ये जो एजुकेशन शब्द है ई और ड्यूको से तो बना ही है, इसके अलावा दो यूनानी शब्द और हैं, एक तो होता है एडुसियर और एक होता है एजुकेयर। इन दो शब्दों से भी इस एजुकेशन शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है और जिसका अर्थ होता है नेतृत्व करना, जिसका अर्थ होता है लीड करना यानी कि नेतृत्व करना। लेकिन ये जो शिक्षा शब्द बना कैसे, इसकी बात हमने की। जैसे मनोविज्ञान इन शब्दों से बना, शिक्षा इन शब्दों से बना। जैसे हमने इसके बाद हमने मनोविज्ञान के परिभाषाएँ पढ़ी थी अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दी गई। इसी तरह शिक्षा की भी अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने कुछ परिभाषाएँ दी हैं। अब ये शिक्षा की कौन सी परिभाषाएँ, शिक्षा को किस मनोवैज्ञानिक ने क्या कहा, उसको समझते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं गांधी जी की।
गांधी जी। गांधी जी कहते हैं कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक के सर्वांगीण विकास से है। यानी कि इनकी नज़र में शिक्षा क्या है? बालक का सर्वांगीण विकास, किसी भी व्यक्ति का सर्वांगीण विकास, उनका अर्थ शिक्षा से इन्होंने लगाया। तो इनकी परिभाषा अपन लिखेंगे, शिक्षा से मेरा अभिप्राय, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक का सर्वांगीण विकास, बालक का सर्वांगीण विकास है। यानी कि इस तरह की डेफिनेशन कई बार रीट में, सेकंड ग्रेड में पूछा जाता है, इस तरह का स्टेटमेंट दे के पूछा जाता है। कथन दिया जाता है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक का सर्वांगीण विकास है, शिक्षा की यह परिभाषा किसने दी? तो यहाँ पर हमारा आंसर होता है गांधी जी। शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक का सर्वांगीण विकास, परिभाषा शिक्षा की किसने दी थी? गांधी जी ने। इसी तरह एक थे डॉक्टर राधाकृष्णन, सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन। तो राधाकृष्णन ने भी शिक्षा के संबंध में एक परिभाषा दी है। इनके अनुसार शिक्षा मनुष्य और समाज का विकास नहीं करती है तो वह अपूर्ण है। ये क्या कहते हैं कि शिक्षा मनुष्य और समाज का निर्माण नहीं करती है। शिक्षा मनुष्य एवं समाज, शिक्षा मनुष्य और समाज का निर्माण नहीं करती है। यदि लगाएँगे अपना यहाँ, यदि शिक्षा मनुष्य और समाज का निर्माण नहीं करती है करती है तो वह अपूर्ण है। ऐसी शिक्षा को उन्होंने अधूरी कहा है, ऐसी शिक्षा को उन्होंने अपूर्ण कहा है। कितनी अच्छी बात कही है कि यदि शिक्षा मनुष्य और समाज का निर्माण नहीं करती है तो वो अपूर्ण है, ऐसी शिक्षा अधूरी है। जबकि गांधी जी क्या बोल रहे हैं, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक के सर्वांगीण विकास है। तो दोस्तों समझ आ रही है बात आपको कि शिक्षा क्या है। शिक्षा शिक्ष धातु से बना है जो कि संस्कृत भाषा का शब्द है, और ये इंग्लिश में शिक्षा को अपन एजुकेशन बोलते हैं। दो लेटिन भाषा के शब्दों से बना है, ई और ड्यूको। ई का अर्थ होता है भीतर से, ड्यूको का अर्थ होता है बाहर लाना। और इस तरह से शिक्षा जो है मनुष्य के आंतरिक गुणों को बाहर लाने का कार्य करती है। और यहाँ पर अलग-अलग परिभाषाएं भी पढ़ेंगे। ये वर्ड देख ही लिया आपने, एडुसियर, एजुकेयर, जिनका अर्थ होता है नेतृत्व करना। और गांधी जी और राधाकृष्णन ने शिक्षा की ये परिभाषाएं दी हैं। लेकिन इनके अलावा कुछ और भी विद्वान थे जिन्होंने शिक्षा की परिभाषा दी है। तो देखते हैं और कौन से विद्वान हैं। जैसे कि हम बात करें विवेकानंद की, ये कहते हैं मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को प्रकाश में लाना शिक्षा है। क्या बोलते हैं विवेकानंद जी? विवेकानंद विवेकानंद कहते हैं मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को प्रकाश में लाना, मनुष्य में मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को पूर्णताओं को प्रकाश में लाना, प्रकाश में लाना शिक्षा है। मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को प्रकाश में लाना शिक्षा है, ये किसने कहा था? विवेकानंद। तो विवेकानंद सीधे उस एजुकेशन वाले डेफिनेशन पे, उस संधि विच्छेद पर चले गए जहाँ हमने पढ़ा था ई ओ ड्यूको, एजुकेशन ई ओ ड्यूको से बना है, भीतर से बाहर लाना। मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को प्रकाश में लाना शिक्षा है, ऐसा किसका मानना था? ऐसा विवेकानंद जी का मानना था। उसके बाद हम बात करें पेस्टोलॉजी से। पेस्टोलॉजी भी एक मनोवैज्ञानिक थे, पेस्टोलॉजी। अब ये पेस्टोलॉजी क्या कहते हैं शिक्षा के संबंध में? ये कहते हैं शिक्षा मनुष्य की आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक, समन्वित और प्रगतिशील विकास है। क्या बोलते हैं? मनुष्य की, मनुष्य की आंतरिक शक्तियों का, आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक, स्वाभाविक, समन्वित, समन्वित तथा प्रगतिशील विकास है, तथा प्रगतिशील विकास है। ये डेफिनेशन किसके द्वारा दी गई? ये डेफिनेशन दी गई पेस्टोलॉजी के द्वारा। तो विवेकानंद कहते हैं मनुष्य में विद्यमान पूर्णताओं को प्रकाश में लाना शिक्षा है। पेस्टोलॉजी कहते हैं कि मनुष्य की आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक, समन्वित तथा प्रगतिशील विकास शिक्षा है। इसके अलावा हम बात करें नेक्स्ट मनोवैज्ञानिक की। नेक्स्ट मनोवैज्ञानिक हैं फ्रेंडसन। मनोवैज्ञानिक कौन है? फ्रेंडसन। ये क्या बोलते हैं? फ्रेंडसन कहते हैं कि आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति और समाज दोनों के कल्याण से है। आधुनिक शिक्षा का संबंध, आधुनिक शिक्षा का संबंध, आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति और, व्यक्ति और समाज, व्यक्ति और समाज दोनों के कल्याण से है, दोनों के कल्याण से है। आधुनिक शिक्षा का संबंध व्यक्ति और समाज दोनों के कल्याण से। इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों? यानी कि आधुनिक जो मॉडर्न एजुकेशन है ना, उससे व्यक्ति और समाज दोनों का ही कल्याण होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ व्यक्ति का कल्याण होता है, इससे समाज का भी कल्याण होता है। और फिर ब्राउन आते हैं कि वो कहते हैं कि शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति में परिवर्तन लाया जाता है। तो ब्राउन की डेफिनेशन कोई खास नहीं है, लेकिन अपन लिख लेते हैं। ये कहते हैं कि शिक्षा वह प्रक्रिया है, शिक्षा वह प्रक्रिया है, प्रक्रिया है जिससे व्यक्ति के व्यवहार में, व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन लाया जाता है, परिवर्तन लाया जाता है। तो दोस्त, दोस्तों आज की इस क्लास में हमने शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ क्या है और शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषाएं क्या हैं ये पढ़ा है। अगली क्लास में फिर हम मिलते हैं इस टॉपिक के साथ, इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए। तब तक नमस्कार।